खबर लगी है कि ED ने एक बार फिल्ट दिल्ली के मुखे मंतरी को सम्मन किया है और तीन जनवरी को हाजिर होने के लिए कहा है उमीद करता हूँ अरविन केजिवाल साथ कि इस बार आप कानून का सम्मान करेंगे और कोई नया बाना नहीं मारेंगे जिसा आपने पिछली बार आपने पहली बार बाना माला थहा कि मुझे मध्यपर्देश और राज्यस्तान के चनावो में मां व्यस्त था हूँ और इस पर आपने कह दिया है मैं प्राश्णावी व्यास्त हूँ अब क्या निया बाना होगा मुझे नहीं मालूँ लेकिन उमीद करता हूँ जो ED आपसे सवाल पूछ रहा है उसकी आप सवालों के जवाब देंगे उमीद आपसे यही करता हूँ आप जितना मर्जी कह लिए दें अरुण केईवाज साहब कि ऐसा कोई केस नहीं बनता ये संबन्द फरजी है गोटाला हुआ ही नहीं अगर गोटाला नहीं हुआ तो आज संजे सिंग की जबानत एक बार फिर रिजेट होई है और कोट ने माननी नियायल ने साफ का है कि संज सिंग कई ना कई प्राइमाफेसी एक्यूज्ड है उन पर शक जाता है और मनीज सिसुदिया के बारे में तो सुप्रीम कोट ने बोला कि तीन सो करोड का मनीट्रेल है उमीद है कि के अर्विंद जो मनीज सिसुदिया की परसनल सेकेटरी है उन्हें जब साफ तोर पे कहा कि आपकी मौजूदगी में 5-12% कमिशन का ड्राफ डॉक्यूमेंट दिया गया उसका जवाब आप एडी को देंगे तीन सो करोड का मनीट्रेल सुप्रीम कोट ने कहा है उसका आप जवाब देंगे आप भागें नहीं और मुझे रगता है कि इस पार अगर आपने भागे तो आपको मालूम है कानून सक्त सक्त कारवाई करेगा और आप हाजिर नहीं हुए फिर मत कहना फिर मत बिचारा पॉलिक्स खेलना में यही कहना है उमीद है आप कानून के सामने हाजिर होंगे लगता है